Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी बच्चों का स्वागत है। स्टार्ट करते हैं NDA, TGT, PGT, KVS और जितने कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं उस पर हम बात करने जा रहे हैं और चलेगी यहाँ पर क्लास कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए। तो आइए करते हैं आज की क्लास स्टार्ट। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि एम व्यक्ति एक पंक्ति में बैठे हुए हैं, इनमें से दो का चुनाव किया जाना है। ओके, एम व्यक्ति एक पंक्ति में बैठे हैं, इनमें से दो का चुनाव यादृच्छिक रूप से किया जाना है। दो चयन किए गए व्यक्तियों के एक साथ नहीं होने की प्रायिकता बताइए। ओके, एक साथ नहीं होने की आपको प्रायिकता बतानी है कि दो व्यक्ति चुनाव किए जाने हैं और उनके एक साथ ना होने की प्रायिकता। चलिए कैसे बताएँगे इसको, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है। इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे देखिए। आपके पास मान लीजिए सीन क्या है कि आपके पास मान लीजिए यहाँ पर पांच लोग एक साथ बैठे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच, ये पांच लोग आपके पास बैठे हुए हैं। ओके, एज एन एग्जाम्पल, मतलब फिलहाल एम की वैल्यू कितनी है आपके पास में, पांच में। ओके, तो आपको दो लोग चयन करने हैं, तो टोटल तरीके कितने हो गए, टोटल वेज कितने हो गए, टोटल वेज हो गए पांच में से दो का चयन, मतलब फाइव सी टू। अब आपसे कहा गया है कि उन तरीकों को निकालिए जिससे आजू बाजू वाले दो लगातार वाले ना लिए जाएं। ओके, तो दो लगातार वाले ना लिए जाएं, आपसे ये कहा गया है कि यदि दो लगातार वाले ना लिए जाएं तो उतने केस कितने होंगे। तो हम इसको कैसे निकालेंगे, हमको वो केसेस निकालना, मतलब एक तरीके से प्रायिकता निकालना है, प्रायिकता निकालना है दो लगातार नहीं, दो लगातार व्यक्ति नहीं, दो लगातार व्यक्ति नहीं होने की प्रायिकता। तो किस तरीके से निकलेगी दो लगातार व्यक्ति नहीं होने की प्रायिकता? हमें सबसे पहले वो केस निकालने होंगे जिसमें कि दो लगातार व्यक्ति ना हो। ओके, दो लगातार व्यक्ति ना होने के बिंदु के, के बिंदु लिख लो या उसके केसेस लिख लो, अपॉन कुल, कुल परिणाम। दो लगातार व्यक्ति ना होने के परिणाम और अपॉन में कुल परिणाम। अब इसको सॉल्व करना हमें। देखिए दो लगातार व्यक्ति ना होने के परिणाम समझना थोड़ा सा मुश्किल है, इसको हम कैसे समझेंगे? तो कुल परिणामों में से आप, आपके पास कुल परिणाम कितने हैं, कुल परिणाम है आपके पास में, अगर कुल व्यक्ति यदि यहां पर आपके पास पांच है फॉर एग्जाम्पल, तो फाइव सी टू में आप जो है, फाइव सी टू में आप टोटल में से यदि आप उन केसेस को हटा दीजिए जिसमें दो लगातार व्यक्ति साथ में आ रहे हैं। देखिए अगर आपके पास दो लगातार व्यक्ति साथ में आएंगे आजू बाजू वाले, तो कितने केस बनेंगे, या तो ये बनेगा या तो ये बनेगा, या तो ये बनेगा और या तो ये बनेगा। मतलब आपके पास कितने केस बनेंगे? चार केस बनेंगे। अगर पाँच लोग आपके पास बैठे हुए हैं, समझना इस सिचुएशन को, अगर आपके पास पाँच लोग बैठे हुए हैं और पाँच लोगों में से आपको दो लगातार लोग चुनने हैं, कितने लोग चुनने हैं? दो। और कैसे चुनने हैं? जो लगातार आपस में बैठे हों। तो आपके पास कुल कितने केस बनेंगे? एक ये बनेगा, या तो एक ये बन जाएगा, या तो एक ये बन जाएगा, या तो एक ये बन जाएगा। तो टोटल आपके पास कितने केस हुए? Four case. ओके, ये कब हुए? जब आपके पास पाँच लोग थे। बट हमारे सवाल में कितने लोग हैं? एम लोग हैं। तो एम लोगों में टोटल कितने केस बनेंगे? एम माइनस वन। दो लगातार वाले कितने केस बनेंगे? एम माइनस वन। तो दो लगातार ना होने के केस कितने बनेंगे? कुल केस एम सी टू, कुल केस है अपने पास में एम सी टू, और उसमें से हटा दीजिए लगातार वाले कितने हैं? एम माइनस वन और whole divided by M C two. तो अब हमारी प्रायिकता यहाँ पे आने वाली है। देखिए कैसे निकलेगी प्रायिकता। प्रायिकता का मतलब होता है आपके favourable outcome upon total outcome. तो फेवरेबल आउटकम आपके पास कितने हैं? अपने पास अभी अपन ने निकाला, फेवरेबल आउटकम है आपके पास M C two minus M minus one whole divided by M C two. इसको बांट लीजिए तो M C two divided by M C two minus M minus one upon M C two, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया, ऊपर बच गया वन और माइनस कितना हो जाएगा? माइनस हो जाएगा एम माइनस वन और नीचे हो जाएगा factorial m upon factorial m minus two और फैक्टोरियल। इसको इससे सॉल्व करने से अच्छा है कि आप इसको थोड़ी सी सरल मेथड आप यहाँ पे लगाएँ। कैसी मेथड लगाइए मैं आपको बताता हूँ। ये जो नीचे वाला केस है इसको आप और जल्दी सॉल्व कर सकते हो। कैसे? वही शॉर्ट ट्रिक, ऊपर से दो कदम पीछे तो दो कदम पीछे करोगे तो m into m minus one और नीचे से दो कदम पीछे दो गुणे एक, तो एम माइनस वन से एम माइनस वन कैंसिल, तो आंसर कितना आ जाएगा? One minus one upon m by two, तो आंसर आएगा one minus two upon m. Okay, तो इसका आंसर आ जाएगा एक माइनस दो बटे एम। तो देखते हैं करेक्ट आंसर क्या है, ये है one minus two upon m, ये हो गया करेक्ट आंसर। ओके, तो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू भी डन। चलिए, तो किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, एक बार इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका सभी लोग। क्या किया अपन को क्वेश्चन पूछा गया है, दो लगातार व्यक्ति ना होने के परिणाम, तो कुल माइनस दो व्यक्ति होने के परिणाम बटे कुल परिणाम, तो प्रायिकता होता, फॉर्मूला प्रायिकता निकाला गया है, प्रायिकता का फॉर्मूला जो होता है उसी से सॉल्व हो गया। P A equal to N A upon N S, ये इस्तेमाल किया गया यहाँ पे, थोड़ी हाई लेवल की प्रोबेबिलिटी है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं भाई। आ, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री उठाते हैं। Yes, question number thirty three, question number thirty three में कहा गया है अगर two n plus one P n minus one upon two n minus one P n, तो आपको बताना है कि एन का मान क्या होगा। ओके, तो देखिए कैसे करोगे इसको। क्वेश्चन दिया गया है two n plus one P n minus one, अनुपात है मतलब अपॉन में है, two n minus one P n, और ये दिया है तीन अनुपाते पाँच। ठीक है, हल करिए, देखिए कैसे हल होता है। आप जानते हैं फार्मूला एन पी आर का होता है, ऊपर वाला factorial two n plus one का फैक्टोरियल अपॉन ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, तो two n plus one minus n और माइनस माइनस प्लस वन, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा factorial two n minus one whole divided by two n minus one और माइनस का एन इक्वल टू तीन अनुपाते पाँच, ये हो गया। चलो तो ऊपर कितना आ गया, ऊपर आ गया टू एन प्लस वन का फैक्टोरियल और नीचे दो एन माइनस एन मतलब बचा एन, और एक प्लस एक कितना दो, और जो सबसे नीचे पलटी मार के सबसे ऊपर दो एन में से एन गए तो एन, ऊपर बचा एन माइनस वन, और इधर कितना बचा, इधर बचा two n minus one equal to three upon five. <clears throat> चलिए अब इसको हल करते हैं। यहाँ पे देखिए टू एन प्लस वन है, यदि इसको मैं ब्रेक कर दूं तो किस तरीके से टूटेगा, two n plus one into फिर टू एन और फिर उससे छोटा होता है टू एन माइनस वन, ये आ गया। और यदि इसको ब्रेक कर दूं मैं, अगर मैं इसको ब्रेक कर देता हूं एन प्लस टू को, तो किस तरीके से ब्रेक होगा, n plus two, n plus two से एक कम एन प्लस वन, और एन प्लस वन से एक कम कितना होगा एन, और एन से एक कम होगा कितना एन माइनस वन। बहुत बढ़िया, काफ़ी मेहनत लग रही है इसमें। और नीचे है factorial two n minus one, okay. और ऊपर मैं भूल गया था, क्या लिखना भूल गया था, फैक्टोरियल एन माइनस वन। चलो नीचे है तीन बटे पाँच, आ जाओ काटा कूटी कर दो, एन माइनस वन से n minus one cancel, two n minus one से two n minus one cancel, ये एन से ये कैंसिल, ओके, और नीचे टू तो है नहीं जुगाड़ में, तो ऊपर बचा कितना टू एन प्लस वन, और नीचे बचा कितना n plus two into n plus one. और देखो ये टू अगर मैं नीचे ले आता हूँ तो इधर बच जाएगा तीन और पाँच दूने दस। अब मेरे पास चार ऑप्शन है, एक ऑप्शन कोई करेक्ट होगा तो मैं कहूँगा भाई मैं क्यों इसको हल करूँ, मैं एक काम करता हूँ, मैं ऑप्शन वैल्यू डाल डाल करके देखता हूँ कौन सा आंसर आएगा। पहले मैं टू डालता हूँ तो दो दूने चार और एक पाँच, ठीक है ना, तो ऊपर आ गया पाँच।
तो देखो पाँच जो है आंसर इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि पाँच किसी की टेबल में नहीं आएगा तो कटेगा ही नहीं, और जब तक कटेगा नहीं तो तीन ऊपर नहीं बनेगा। तो देख के ही मेरे को समझ में आ गया कि ये नहीं हो सकता है। और मैं तीन डालता हूँ तो दो तिया छः और छः और एक सात, भाई सात भी किसी की टेबल में नहीं होता है और वो कट नहीं सकता है, तो ये भी मैं मेरे को लग रहा ये भी नहीं होगा, बी ऑप्शन भी नहीं होगा, ठीक है। फिर इसके बाद मैं क्या डाल दूं, मैं इसके बाद चार डालता हूं तो दो चौके आठ और एक नौ, हाँ ये हो सकता है क्योंकि नौ कट सकता है, क्योंकि अपन को क्या चाहिए वो ऑप्शन जो तीन बटे दस लाए, तो दो चौके आठ एक नौ, तो ऊपर बन गया नौ और नीचे एन प्लस टू यानी चार प्लस दो यानी कि छः और चार प्लस एक यानी कि पाँच। चलो काटा कुटी कर दो, तीन से तीन बार, ओके, और तीन से दो बार, तो करेक्ट आंसर आ रहा है तीन बटे दस। किस में आ रहा है? सी ऑप्शन में, तो C is the correct option, तीन बटे दस दे रहा है, तो बिना हल करे हमको इसका मान पता चल गया। चलिए ये हो गया जी। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई साहब, ए स्क्वायर एक्स क्यूब की घातों में एक्स की घातों के गुणांकों का योग शून्य हो तो ए का मान बराबर है, ठीक है। ओके ये बहुत कॉमन कंसेप्ट है, मैं आपको इसको बता देता हूँ। देखिए देखिए किसी भी प्रसार में x की घातों के गुणांकों का योग शून्य होता है। कह रहा है x की घातों के गुणांकों का योग शून्य है। हम्म तो गुणांकों का योग कैसे प्राप्त करोगे? किसी भी घात में गुणांकों का योग कैसे प्राप्त करोगे? सबसे पहले मान लो आपके पास कोई भी घात, कोई भी प्रसार है, समझो जैसे मान लो तुम्हारे पास a plus B की पावर n है, ठीक है ना, यहाँ पर x नहीं है, मान लो तुम्हारे पास एक प्रसार है a plus x की पावर n। अब इसको तुम खोलोगे तो जैसी भी खुलेगी तुम्हारे पास, चलो a की सबसे पहले कैसी खुलेगी, एन सी जीरो ए की पावर n है ना, फिर एन सी वन ए की power n minus one into x की पावर वन। इस तरीके से आप इसकी प्रसार जो है आप इसको ओपन करते जाएंगे, ठीक है ना। अब कह रहा है x की घातों के गुणांकों का योग, तो बच्चों याद रखो अगर आपके पास कोई भी प्रसार है और अगर कहा गया है कि उसके गुणांकों का योग निकालना है, तो गुणांकों का योग निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, x का मान वन रखना पड़ता है। देख लो एक इक्वेशन देख लो, जैसे आपके पास कोई वर्ग समीकरण है a x square plus b x plus c equal to zero, इसके गुणांक कितने हैं, ए बी और सी।
तो ए बी सी का योग निकालना है तुमको, ए बी सी का क्या चाहिए है, योग। तो क्या करो, यहाँ पर x का मान वन रख दो। तो जैसे ही x का मान वन रखोगे तो a गुणे वन का स्क्वायर कितना हो गया, a, b गुणे वन कितना हो गया, b, और c तो c है ही है, तो a plus B plus C बराबर कितना हो गया, जीरो। तो भाई साहब अगर आपको किसी भी समीकरण में किसी के गुणांकों का योग निकालना हो, ओके, तो क्या करोगे वहां पर, वहां पर उसमें x की घात x की जगह पे क्या रख दो, वन रख दो। तो अब इस थीम पे ये क्वेश्चन होगा, इस क्वेश्चन को हम उठाते हैं और लेके चलते हैं आगे। कंसेप्ट मैंने इसका बता दिया, अब इसको क्वेश्चन को करते हैं अपन। तो कह रहा है कि यदि ये समीकरण दिया है इसके प्रसार में x की घातों के गुणांकों का योग शून्य हो, ठीक है ना, तो गुणांकों का योग निकालने के लिए क्या कर दो भाई, गुणांकों का योग निकालने के लिए क्या कर दो, x के जगह पे वन रख दो। तो गुणांकों का योग कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर, x की जगह वन हो गया तो वन हो गया, माइनस एट ए और प्लस सिक्सटीन की पावर फोर्टी एट, और गुणांकों का योग कितना दिया गया है, जीरो। बहुत बढ़िया, ओके। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ध्यान से देखो, इसको मैं लिख सकता हूँ A square minus eight A plus sixteen. तो ध्यान से देखो ये है ए माइनस फोर का होल स्क्वायर और ये चढ़ा हुआ है इसका पावर फोर्टी एट बराबर कितना, जीरो। ठीक, ये है ए माइनस फोर का पावर कितना होगा, अड़तालीस दूनी छियानवे बराबर कितना, जीरो। अगर किसी चीज का पावर जीरो आ रहा है, ठीक है ना, किसी चीज की पावर क्या आ रही है, जीरो आ रही है, मतलब उसका ये जो टर्म है किसके इक्वल रहा होगा, जीरो के इक्वल, मतलब ए माइनस फोर किसके बराबर रहा होगा, जीरो के इक्वल। तो ए इक्वल टू कितना हो गया, फोर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए का मान किसके इक्वल होगा, चार के इक्वल। डन। तो जो ए का मान होगा ये हो जाएगा अपना चार के इक्वल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये भी डन, थर्टी फोर कर लिया अपन ने। एक्स प्लस एन, इसको करने में बहुत टाइम लगेगा, इसको अपन छोड़ते हैं, थर्टी फाइव को बाद में करेंगे। चलिए x की पावर फाइव का गुणांक इस अनुसरण में है। चलो भाई इसमें आपको x की पावर फाइव का गुणांक निकालना है। ये अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स उठाते हैं, द्विपद प्रमेय का क्वेश्चन है ये। देखिए क्या कह रहा है, आपको x की पावर पांच का गुणांक निकालना है, किसमें, वन प्लस एक्स स्क्वायर की पावर पांच। अरे क्यों नहीं आ रहा भाई, वन प्लस एक्स स्क्वायर की होल पावर पाँच और इंटू वन प्लस एक्स की पावर फोर। तो यदि मैं इसका एक्सपेंशन लिखता हूँ, यदि मैं इसका प्रसार करता हूँ, देखिए यदि मैं इसका प्रसार करूँ तो यहाँ से क्या इसका प्रसार बनेगा, देखिए इसका प्रसार बनेगा वन प्लस एक्स स्क्वायर है तो ये प्रसार बन जाएगा five C zero, okay, five C zero, one की पावर फाइव, एक्स स्क्वायर की power zero, plus five C one x square की पावर वन यानी x square, five C two x square की पावर टू यानी कि फोर, फिर five C three x square की पावर थ्री यानी कि दो गुणे तीन छः हो जाएगा, फिर फाइव सी फोर एक्स की पावर आठ, up to dot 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 ये है, चलता जाएगा, हमको हमको इसकी ज़रूरत नहीं है। और वन प्लस एक्स की पावर फोर का जो प्रसार बनेगा कितना बनेगा, four C zero plus four C one into x plus four C two into x का square plus four C three into x का क्यूब, और लास्ट में आएगा four C four into x की पावर फाइव, सॉरी फोर, लास्ट ही हो गया। कह रहा है आपको बताना है कि इसमें x की पावर फाइव का गुणांक, तो देखो भैया x की पावर फाइव कहाँ कहाँ बनेगा, तो पाँच सी जीरो का मतलब कितना होता है वन, तो वन को लेके तो कोई नहीं बनेगा क्योंकि वन देखो यहाँ पे इसके साथ गुणा होगा तो ये वन ही है, कांस्टेंट है, ये x की पावर वन देगा, ये दो देगा, ये तीन देगा, ये चार देगा, पाँच देने वाला तो है नहीं। तो अपनी उम्मीद अब किससे है, एक्स स्क्वायर से है। तो एक्स स्क्वायर किसके साथ भिड़ेगा, तो एक्स स्क्वायर अगर तीन पावर के साथ भिड़ेगा तो दो पावर और तीन पावर कितनी, पांच पावर। तो x की पावर पांच बनाने की पहली जिम्मेदारी इसकी और इसके गुणन की, तो मतलब फाइव सी वन गुणे फोर सी थ्री पहला। फिर x की पावर फोर किसके साथ भिड़ेगा, फिर x की पावर फोर भिड़ेगा इसके साथ, तो अगली जिम्मेदारी कितनी हो गई, five C two into four C one. फिर x की पावर सिक्स है तो बड़ा हो जाएगा तो छोड़ दो, अब कोई नहीं बचा, तो चलो निकालते हैं। फाइव सी वन कितना होता है, फाइव होता है। फोर सी थ्री कितना होता है, फोर ही होता है, प्लस फाइव सी टू मतलब पाँच से दो कदम पीछे और नीचे भी दो कदम पीछे, ठीक ना, इंटू फोर सी वन कितना होता है, चार। चलो काट दो इसको, दो बार गया, पाँच गुणे चार हुआ बीस, प्लस पाँच दूने दस और दस चौके चालीस, तो आंसर कितना होगा इसका भाई साहब, साठ। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनके गुणांकों का योग होगा कितना, साठ होगा। डन, क्लियर है सभी को बच्चे, यस और नो बोलें।
ओके, इस तरीके के सवाल आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन अपन अभी छोड़ देते हैं तो थर्टी सेवन, क्योंकि वो हाई लेवल का है। थर्टी सेवन के बाद थर्टी एट देखते हैं, थर्टी सिक्स हो गया।
सर
हाँ जी बोलो बेटा।
सर एक क्वेश्चन है समुच्चय का है वो बन नहीं है आप बता
हम्म, आप भेजिए मेरे को ग्रुप में। ओके ओके, देखिए बच्चों, तो ये क्वेश्चन NDA सीरीज का कैसे करेंगे इसको। देखिए लॉग की एक प्रॉपर्टी होती है कि log a base b equal to one upon log b base a, मतलब लॉग में जो बेस होता है वो अल्टी पल्टी हो जाया करता है। अगर नीचे है, अगर उसको ऊपर लाओगे तो पलट जाएगा। तो ये क्वेश्चन जो है ये कुछ इसी तरीके से होगा। यहाँ पर देखिए आपके पास में क्या सीन चल रहा है। यहाँ पे आपके पास में है log, log of A B base पर कितना है ए प्लस, ध्यान से देखो यहाँ बी बेस है और ए बी क्या है इसके इंडेक्स में है, तो यदि इसको पलट दोगे तो उल्टा हो जाएगा, ए बी चला जाएगा नीचे और बी चला जाएगा ऊपर। तो लॉग ए बी चला गया नीचे और बी चला गया ऊपर। ओके, अब क्या प्रॉपर्टी होती है आप जानते हैं, log x into y equal to log x plus log y, ठीक है ना। मतलब जो चीज़ एडिशन में होती है वो चीज़ किस में चली जाती है, प्रोडक्ट में। यहाँ पे ऐड है तो ये किसमें बैक होके चला गया, किसमें, प्रोडक्ट में चला गया। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, लॉग, तो देखो log a plus b multiply हो जाएगा, तो बेस तो ए बी रहेगा और ऊपर भी कितना हो गया ए बी। और ऐसा कोई भी लॉग जिसका बेस भी और पावर भी सेम हो, जिसका बेस और इंडेक्स सेम हो, उसकी वैल्यू कितनी होती है, वन। तो ये हो गया कितना, ये हो गया लॉग और ब्रैकेट में हो गया वन, और लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो इसका आंसर होगा ए जीरो। क्लियर?
Yes sir.
Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन उठा रहे हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, थर्टी एट नहीं उठाएँगे, थर्टी नाइन उठाएँगे। यस, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन फिर से बाइनोमियल थ्योरम का क्वेश्चन है ये, इसलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये बीच में अपॉन लगा लीजिए, यहाँ पे ये अपॉन लगा हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है कि वन प्लस एक्स की पावर टेन और अपॉन वन माइनस एक्स की पावर थ्री के विस्तार में एक्स का गुणांक ज्ञात कीजिए। तो देखिए क्वेश्चन में क्या बनेगा, एक बनेगा वन प्लस एक्स की पावर टेन और इंटू, क्योंकि ये अपॉन में है तो ऊपर आएगा तो क्या बन जाएगा, वन माइनस एक्स की पावर माइनस थ्री, ठीक है, वन माइनस एक्स की पावर माइनस थ्री ये बन गया है। अब कह रहा किसका गुणांक ज्ञात करना है, एक्स का गुणांक। चलो तो इसको खोल दो। इसको यदि मैं खोलता हूँ वन प्लस एक्स की पावर टेन को तो कैसे बनेगा, one plus N C zero plus N C one, मतलब ten C one into X plus ten C two into X का square plus ten C three into X का क्यूब और ten C four into X की power four plus ten C five into X की पावर फाइव, ऐसे करते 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 ये बन गया। ओके, और देखिए वन माइनस एक्स की पावर थ्री ये है, है ना, तो इसका क्या बना करता है आपके पास, देखिए इसका जो हल होता है मैं आपको बता देता हूँ। वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन का जो सोल्यूशन बनता है वो कितना बनता है, ये बनता है वन प्लस एन अंदर मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है, वन प्लस ये बनता है एन सी वन, एन अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा। इस तरीके से लिखो इसको आप, हम्म, थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ यहाँ पे। ये one plus N into X, फिर N into N minus one, N into N minus one into X का स्क्वायर, और फिर होता है इस तरीके से plus N into N minus one into N minus two X का क्यूब, एन माइनस वन, यहाँ पे टू भी आएगा एंड यहाँ पे थ्री भी आएगा, आई थिंक सो, देख लेते हैं अभी पता चल जाएगा। तीन, तीन में से एक गए दो, हम्म, यही बनता है। चलिए वन प्लस एन एक्स, ठीक है ना, इसको अपन इस तरीके से लिखा करते हैं, सॉल्व, सॉल्व करेंगे अभी, देखिएगा। तो देखिए यहाँ पे अपने पास में वन प्लस टेन की पावर ये है। अब इसके बाद में ये बनेगा कैसे, ये बनेगा वन प्लस, देखिए माइनस थ्री है तो माइनस थ्री अंदर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा प्लस थ्री एक्स, ओके। और फिर n into N minus one, N कितना है माइनस थ्री और एन माइनस वन, अच्छा यहाँ पे टू भी आता है, यहाँ पे फैक्टोरियल टू और यहाँ पे फैक्टोरियल थ्री, ये चीज़ मैं भूल गया था, यहाँ पे फैक्टोरियल टू और यहाँ पे फैक्टोरियल थ्री कैसे बनता है मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ आप लोग को।
देखिए आपको बोला जाए वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन, तो आप जानते हैं जैसा बाइनोमियल थ्योरम में आपने पढ़ा है, ठीक ना, कैसे पढ़ा है अपने पास आपने बाइनोमियल थ्योरम में, अगर यहाँ पर हमारे पास ये होता वन प्लस एक्स की पावर एन, तो आप इसको कैसे लगाते, एन सी जीरो, फिर N C one into X, फिर N C two into minus sorry into X का स्क्वायर, फिर N C three into X का क्यूब, इस तरीके से सॉल्व करते। अब आप थोड़ा सा इसको हल कर लो तो ये क्या बनेगा, एन सी जीरो कितना होता है वन, एन सी वन कितना होता है, एन को एक कदम पीछे वन और नीचे भी one into X plus N C two मतलब दो कदम पीछे, N C two N into एक कदम पीछे एन माइनस वन और नीचे दो गुणे एक और यहाँ एक्स का स्क्वायर, ये तीन कदम पीछे N, N minus one, N minus two और यहाँ पे कितना तीन गुणे दो गुणे एक एक्स का क्यूब। बस ये काम आपको यहाँ करना है। पहला कदम कितना होगा वन, ठीक है। फिर देखो माइनस एन से एक कदम पीछे कितना, माइनस एन और साथ में एक्स की जगह कौन आ रहा है, माइनस एक्स, फिर प्लस लगाओ, फिर देखो यहाँ पे दो कदम पीछे तो एक है माइनस एन और अगला आएगा माइनस एन माइनस वन, ठीक है ना, और अपॉन में कितना टू इंटू वन और यहाँ पे आ जाएगा माइनस एक्स का स्क्वायर, यानी कि लो भाई यही लिख दिया। तो और फिर इसके बाद कितना आएगा, plus minus N minus N minus one minus N minus two upon में फैक्टोरियल थ्री और एक्स का माइनस एक्स का क्यूब। तो बच्चों ये आपको इतना ही खतरनाक दिख रहा है, इसको आप सिंप्लीफाई कर लोगे, इसको सिंप्लीफाई करो तो आपके पास क्या बन रहा है मैं वो लिख देता हूँ फाइनली। आपके पास बन रहा है वन माइनस एक्स की power minus N equals to one plus N X, क्योंकि देखो माइनस माइनस प्लस हो गया। अच्छा एक माइनस यहाँ से कॉमन लो, एक माइनस यहाँ से कॉमन लो, ये भी कितना हो जाएगा प्लस, तो plus N into N plus one और नीचे आएगा फैक्टोरियल टू और एक्स का स्क्वायर, फिर प्लस आएगा N into N plus one into N plus two, okay, upon factorial three और एक्स का क्यूब। तो एक ऐसे तरीके से, सामान्य तरीके से आप ये फॉर्मूला नोट कर लो और इस फॉर्मूले को नोट करके आप जो है कर सकते हो सॉल्व, ठीक है ना। आप इस फॉर्मूले को यदि नोट कर लेते हो तो आपको आसानी से ये बन जाएगा। नोट कर लीजिए इसको, फॉर्मूले को।
ओके, तो देखा आपने यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर हमने वन प्लस एक्स की पावर टेन और वन माइनस एक्स की पावर माइनस थ्री के लिए बाइनोमियल थ्योरम ये जो बना करती है, वन माइनस एक्स की power minus n equal to one plus n x plus n into n plus one x square upon factorial two, n into n plus one n plus three upon factorial three. याद रखिएगा नेगेटिव में जो पावर होती हैं वो बढ़ती जाती हैं, आमतौर पे पावर घटती है, एन एन माइनस वन होता है, मगर इसमें एन प्लस वन होता है। तो दो टर्म में ही हमारा काम हो गया। फाइन फा, फालतू में हमने एक्स स्क्वायर को इन्वॉल्व किया, एक्स स्क्वायर को इन्वॉल्व करना ही नहीं था, दो टर्म से ये आंसर आ जाता। तो एक हमारा गुणांक आया तीन एक्स और एक टर्म बना एक्स का दस एक्स, दोनों को जोड़ दिया तो तेरह एक्स हो गया। मतलब इस क्वेश्चन को देखा जाए तो बहुत ही ईजिली तरीके से हम ऐसे कर सकते थे, दो टर्म में ही काम चल जाता। चलो इस बार करके दिखा देता हूँ इस क्वेश्चन को और सिंपली तरीके से, तो आपको और क्लियर हो जाएगा। ये क्वेश्चन आ गया अपने पास, देखिए तो ये हमारे पास क्या था, ये हमारे पास था वन प्लस एक्स की पावर टेन, और दूसरा अपने पास क्या था, दूसरा अपने पास था वन माइनस एक्स की ऊपर पावर कितना आया माइनस थ्री। तो वन प्लस एक्स की पावर टेन को यदि खोलोगे तो कितना आएगा, ten C zero plus ten C one x की power one plus ten C two x की पावर टू और dot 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 dot, और फिर वन माइनस बाइनोमियल थ्योरम में इतना तो आपको रटा होगा कि ये माइनस अंदर घुस के वन प्लस थ्री एक्स बना देता है, तो ये हो गया वन प्लस थ्री एक्स और डॉट डॉट। देखो आगे हमें इसलिए करने की जरूरत नहीं क्योंकि हमसे एक्स की पावर वन का गुणांक पूछा है, मतलब सबसे छोटा गुणांक। तो एक सिचुएशन है ये इसके साथ गुणा कर जाए और दूसरी सिचुएशन है ये इसके साथ गुणा कर जाए। तो टेन सी जीरो कितना होता है वन, तो वन जब थ्री एक्स के साथ गुणा करेगा तो कितना देगा थ्री एक्स, और टेन सी वन कितना होता है टेन, और ten into x ten x, और टेन एक्स जो है वन के साथ गुणा करेगा तो कितना देगा टेन एक्स। तो आंसर कितना हो गया तेरह एक्स। तो एक्स का गुणांक पूछा गया है कितना होगा तेरह, तो करेक्ट आंसर है इनमें से कोई नहीं। तो ये हो गया जी एक और ऑप्शन आपका आंसर थर्टी नाइन ये हो गया डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है tan inverse cot inverse x, इसको छोड़ दीजिए अभी, बाद में देखेंगे। <clears throat> ओके अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number forty one, tricky question है ये। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या कह रहा है, कह रहा है कि फलन f x equal to f x equal to under root two की पावर एक्स माइनस फाइव की पावर एक्स का प्रांत क्या है। भाई साहब प्रांत यानी कि डोमेन आपसे पूछ रहा है कि इसका जो डोमेन क्या है। तो हम लोग जानते हैं कि रूट के अंदर अगर कोई चीज़ बैठती है तो उसका डोमेन होने के लिए क्या होना चाहिए, टू की पावर एक्स माइनस फाइव की पावर एक्स जो है, भाई साहब आप या तो जीरो के बराबर हो जाओ या जीरो से बड़े हो जाओ। टू की पावर एक्स माइनस फाइव की पावर एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, तो टू की पावर एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव की पावर एक्स, ठीक है ना। टू की पावर एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव की पावर एक्स, ठीक है ना। और अब कह रहा है कि x की किन वैल्यूज़ के लिए ये सही होगा। तो एक काम करिए, इसको दो तरीके से, दो तीन तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। पहला चीज़ ऑप्शन से, तो ऑप्शन में देखो x इक्वल टू ज़ीरो कर दोगे अगर आप, अगर x इक्वल टू ज़ीरो कर दोगे, x इक्वल टू ज़ीरो पर क्या हो जाएगा देख लो, तो टू की पावर ज़ीरो वन हो जाएगा और फाइव की पावर ज़ीरो भी क्या हो जाएगा वन, ये भी वन बन गया, ये भी बन गया। मतलब ऑप्शन में x इक्वल टू ज़ीरो दोनों को बराबर करेगा, मतलब वैलिड है। अगर आप x इक्वल टू ज़ीरो कर दोगे तो वन इक्वल टू वन हो जाएगा, जो कि सही है। तो मतलब ऑप्शन ये नहीं है और ये नहीं है, मतलब ए कैंसिल हो गया और सी कैंसिल हो गया, दो ऑप्शन नहीं है, या तो ये है या तो ये है, ठीक है ना। अब दूसरे ऑप्शन में कह रहा है कि टू की पावर एक्स फाइव की पावर एक्स से बड़ा होना चाहिए, तो आप वैल्यू रख करके देख लें, x ग्रेटर देन ज़ीरो ले करके देख लें, जीरो से बड़ा, तो भैया x की वैल्यू अगर आप जीरो से बड़े लेंगे, दो ले लो, दो, तो दो की पावर दो कितना होता है चार, और पाँच की पावर दो कितना होता है पच्चीस, तो चार पच्चीस से बड़ा तो होता ही नहीं है, मतलब ये फॉल्स हो गया। तो करेक्ट आंसर क्या बचा, बी, x लेस देन और इक्वल टू ज़ीरो, तो इसका ऑप्शन क्या होगा बी। ओके, तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो, ये हो जाएगा। 41 डन। बोलिए बच्चों क्लियर हुआ सभी को? देखिए अब ये आपके सामने सवाल दिया गया है, कह रहा है कि भाई साहब f x equal to x minus one upon x plus two, x minus one upon x plus two ये आपको दिया गया है एफ एक्स। अब कह रहा है पहले y जो है वो इनवर्स फंक्शन है x का, ओके, मतलब हमें पहले क्या निकालना पड़ेगा, इसका इनवर्स फंक्शन, इसका क्या निकालना पड़ेगा, इनवर्स फंक्शन। तो अभी फिलहाल हमारे पास एफ एक्स दिया गया है ये, और एफ एक्स क्या होता है y, तो हम लिखते हैं y इक्वल टू गिवन है x minus one upon x plus two. मतलब अभी क्या हो रहा है, अभी हालत ये है कि चक्की में हम x दे रहे हैं और बदले में हमें क्या मिल रहा है y, तो इसको बोलते हैं सीधा फंक्शन f। हमें कमाल क्या करना है, हमें कमाल ये करना है कि हमें उसका उल्टा फंक्शन निकालना है। ओके, उसका उल्टा फंक्शन निकालेंगे कि चक्की में हम y डालेंगे और हमको बदले में क्या मिलेगा, x मिलेगा। मतलब अपन को अभी इनपुट x है, आउटपुट y है। अब हमको ऐसा कुछ करना है कि इनपुट बन जाए y और आउटपुट बन जाए x, मतलब x को अपन को कोने में लेके आना है। एक चीज़ और बता दूं मैं कि अगर y is the function of x तो x is the inverse function of y। जी हाँ, तो हमें यहाँ पर इनवर्स फंक्शन निकालना है कि वो इनवर्स फंक्शन क्या है। तो आइए सॉल्व करते हैं इसको। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स वाई क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, x y plus two y is equal to हो गया एक्स माइनस वन। तो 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 यहाँ पे एक्स वाई माइनस का x equal to minus one minus two y. Okay, एक मिनट, कुछ गलत तो नहीं है, बिल्कुल सही है। हम्म तो x y minus x equal to कितना हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे माइनस एक्स इधर आ चुका है तो अपने पास हो जाएगा माइनस वन और माइनस का टू वाई। यहाँ से मैंने x कॉमन ले लिया तो y minus one is equal to हो गया कितना, minus one minus two y. और यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ चुकी है minus one minus two y upon y minus one, ठीक है। और यदि मैं माइनस साइन कॉमन ले लूँ इसका तो ये कितना हो जाएगा, ये बन जाएगी two y plus one upon y minus one. इस माइनस साइन को मैं नीचे गुणा कर देता हूँ तो ये मेरे पास बन जाएगा x equal to two y plus one upon one minus y. तो अब क्या है भाई साहब, ये बन चुका है आपके पास x is the function inverse function of y। तो इनवर्स फंक्शन ऑफ y आपके सामने जोरदार तरीके से चमक रहा है, क्या है two y plus one upon one minus y. तो आपको बट क्या चाहिए, आपको चाहिए है इनवर्स फंक्शन ऑफ x। तो y की भाषा में जब बात हो रही तो y आ रहा है, तो जब x की भाषा में बात होगी तो कितना आएगा, two x plus one upon one minus x. ये आ गया f इनवर्स x, ठीक है। अब f इनवर्स x है, अब कह रहा है इसको अवकलन करो, अब इसका क्या कर दो, अवकलन। तो अब क्या है अपने पास भाई साहब, y equal to f inverse x है और y का मान कितना आया है, two x plus one upon one minus x. Okay, तो मैं अगले पेज में लिखता हूँ y is equal to two x minus one, ना ना टू एक्स प्लस वन आया था शायद, हाँ जी, two x plus one upon one minus x. अब कह रहा है इसका अवकलन कर दो, डी बाई डी एक्स। चलो तो कैसे होगा, रूल लगेगा, डिवीजन रूल लगेगा। Okay, two x plus one upon one minus x, क्या रूल लगेगा, हर गुणे अंश का अवकलन गुणांक two x plus one minus अंश गुणे हर का अवकलन गुणांक d by d x of one minus x upon one minus x का whole square. One minus x multiply by multiply by two x plus one का अवकलन कितना हो जाएगा, एक मिनट भाई साहब, क्या करेंगे यहाँ पे, one minus x multiply by two x का अवकलन टू, वन का zero minus two x plus one और एक्स वन का जीरो और एक्स का कितना माइनस वन, और ये हो गया वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। तो one into one two, one into two two, और ये कितना माइनस का टू एक्स, और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो प्लस टू एक्स और प्लस का वन, क्योंकि ये माइनस इसके साथ अटैच हो गया, प्लस कर दिया। तो देखिए माइनस टू एक्स से ये कैंसिल हो गया और वन माइनस एक्स का स्क्वायर, तो दो और एक कितना होता है तीन, तो आंसर बनेगा तीन बटे वन माइनस एक्स का स्क्वायर। चलिए चेक करते हैं आंसर, बिल्कुल सही, three upon one minus x का स्क्वायर, करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। हम्म, स्वयं स्वयं तक के समस्त आच्छादक फलनों की संख्या बताना है इसमें। तो ये क्लास ट्वेल्थ को समझ में आएगा ये क्वेश्चन, क्लास एलेवेंथ वालों के कंसेप्ट से नहीं बनेगा ये। चलिए जी, कह रहा है कि अपने पास एक समुच्चय है one two three four five और ये भी कितना है one two three four five, और कह रहा है कि इसके सभी समस्त आच्छादक फलनों की संख्या बताओ कि इतने टोटल आच्छादक फलन कितने बनेंगे इसके। हम्म। आच्छादक फलन, तो देखो भाई साहब, आच्छादक फलन का रूल क्या होता है? आच्छादक फलन का रूल ये होता है कि ये जो पांचों के पांचों हैं, ये पांचों के पांचों जो हैं इनसे कनेक्ट हो जाएं, इनसे क्या हो जाएं, कनेक्ट हो जाएं। ये पांचों के पांचों जो हैं इनसे कनेक्ट हो जाएं, तो ये पांच हैं और ये भी पांच हैं। फलन है तो यहाँ कोई खाली बैठ नहीं सकता है, मतलब इन पूरे पांचों को इन पूरे पांचों के साथ दोस्ती करनी है, चाहे कोई किसी के साथ करे, ठीक है ना, कोई किसी के साथ करे। तो मतलब इधर के पांच को, ये पांच कौन हैं, ये पापा हैं, है ना, और इधर के पांच को ये पांच बच्चे उठाने हैं, इधर के पांच को ये पांच बच्चे उठाने हैं, और ऐसे उठाने हैं कि एक भी बच्चा नहीं बचना चाहिए। तो करेक्ट तरीके क्या होंगे, यहाँ वाले जो पापा होंगे इन बच्चों को उठाएंगे, तो मैंने क्या तरीका बताया था, फाइव पी फाइव, क्योंकि यहाँ भी पांच हैं और यहाँ पांचों को इनको सम्मिलित करना है, इनके साथ जोड़ी बनानी है। तो आच्छादक होने के लिए इन सबको फंक्शन में शामिल होना है, और किन के साथ शामिल होना है, इन पांच के साथ। तो फाइव पी फाइव आंसर कितना होगा, फैक्टोरियल फाइव, ठीक है ना। तो five P five equal to factorial five. Note कर लीजिए। तो यदि आपके पास में दोनों में अवयव की संख्या बराबर है तो बनने वाले आच्छादक फलनों की संख्या सेल्फ टू सेल्फ जो है कितनी होगी, फैक्टोरियल एन। तो इसकी एक ट्रिक बना लीजिए कि अगर आपके पास किसी सेट में एन एलिमेंट हैं और उसका खुद के साथ अगर आप आच्छादक बना रहे हैं तो बनने वाले आच्छादक फलनों की संख्या क्या होगी, फैक्टोरियल एन। नोट करिए, मैं डेफिनेशन बोलता हूँ, एक सेकेंड। ओके, तो क्या देखा हमने कि यदि आपके पास कोई फलन ए है और ए से ए में आप आच्छादक फलन बना रहे हैं, ठीक है ना, खुद से खुद में आच्छादक फलन, तो बनने वाले आच्छादक फलनों की संख्या क्या होगी, बनने वाले आच्छादक फलनों की संख्या होगी Factorial n, N P N बराबर फैक्टोरियल एन, ठीक है, यस। तो ये क्वेश्चन भी हो गया हमारा, इसका आंसर आया क्या, फैक्टोरियल एन। तो इसमें कितने हैं भाई साहब, पाँच हैं, तो पाँच का कितना बनेगा इसका, फैक्टोरियल फाइव बन जाएगा। करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा, सी। ओके, अगला क्वेश्चन भाई साहब, ये तो बहुत बार आया है ये question, question number forty four, set theory का क्वेश्चन है और काफ़ी बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। चलो तो करते हैं भाई इसको। क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि a equal to four to the power n minus three की पावर एन माइनस वन और बी बराबर इतना है, तो बताइए कौन सा कथन सत्य है। कुल मिला के बताना है कौन किसका सबसेट है, कौन किसका सबसेट है। तो लियो भैया, मैंने लिया एन का मान और दोनों में देखो एन नेचुरल नंबर है, तो एक सेट ए बनाता हूँ। तो सबसे पहले मैं एन की वैल्यू वन डालता हूँ, तो एन की वैल्यू वन मैं ए में डालता हूँ, तो देखो कितना आएगा, फोर की power one minus three into one और माइनस वन, तो तीन ये हो गया, तीन एकम तीन और ये कितना हो गया चार, तीन एक चार, चार से चार कैंसिल हो गया तो कितना हो गया, जीरो हो गया। चलो अब इसको देखते हैं, एन की वैल्यू वन डालो, इसमें भी कितना आएगा, जीरो आएगा। अब इसमें एन की वैल्यू दो डाल दो, तो चार की पावर दो कितना हो गया, सोलह, सोलह माइनस तीन गुणे दो छः और माइनस एक, तो सोलह में से सात गया कितना बचा, नौ। और यहाँ एन की वैल्यू दो डालो, तो एन की वैल्यू दो डालने पर कितना बनेगा, दो माइनस एक, तो यहाँ पर भी कितना आया, नौ। चलो तो अभी तो दोनों हो गए, अभी तो पता नहीं चल रहा कौन किसका सबसेट है। एन की वैल्यू तीन डालो तो फोर की पावर थ्री यानी कितना, sixty four minus three n, यानी तीन गुणे चार बारह और माइनस का एक, तो बारह और माइनस का एक कितना हो गया, तेरह, है ना। तो सिक्सटी फोर में से तेरह माइनस कर दो, तो चार में से तीन गए एक और छः में से एक गए कितना, पाँच, यहाँ कितना आ गया, इक्यावन। अब यहाँ देखते हैं तो नौ गुणे तीन माइनस एक, क्योंकि n की वैल्यू हम क्या डाल रहे हैं, तीन डाल रहे हैं, तो तीन माइनस एक कितना हो गया, दो, मतलब ये हो गया कितना, अठारह। चलो आगे देखते हैं, n का वैल्यू आप इसमें चार डालेंगे तो चार की पावर चार यानी कि दो सौ छप्पन, ठीक है, दो सौ छप्पन। अब देखिए वैसे क्लियर यहीं पर हो गया है कि जो A है वो B का सबसेट है, ओके, मतलब A is the subset of B। वैसे यहीं पर आंसर क्लियर हो चुका है, मतलब B के अंदर जो है वो A भरा हुआ है। देखो B में तो जीरो और नाइन है, हाँ ठीक है, और B के अंदर अठारह तो है मगर A के अंदर इक्यावन है। अब आप कहोगे सर B के अंदर इक्यावन आएगा क्या? बिल्कुल आएगा।
एक मिनट, इक्यावन इक्यावन कैसे आ रहा है भाई, थोड़ा सा देख तो ले, इक्यावन तो मुझे दिख नहीं रहा है, कहीं गलती तो नहीं कर दी मैंने। चौंसठ चार की पावर तीन, चौंसठ तीन तिया नौ था ना, तभी तो गड़बड़ी हो गई। बताइए, तीन की वैल्यू तीन डालनी थी ना, चार की पावर तीन हो गया कितना, चौंसठ, और तीन गुणे तीन कितना हो गया नौ, और एक दस, तो भाई साहब चौंसठ में से दस गए तो कितना बचेगा यहाँ पे, चवालीस बचेगा, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पे कितना बचा, चवालीस बचा। अब देखते हैं, देखिए यहाँ पे अगर आप पाँच डालोगे, पाँच माइनस एक छत्तीस, और तो ये चौवालीस आ गया है। चार की पावर तीन चौंसठ माइनस तीन गुणे तीन गुणे तीन नौ और माइनस वन। अरे यार क्या कर रहा हूँ मैं भी, चौंसठ में से दस माइनस कर रहा हूँ, चौवालीस लिख रहा हूँ, तुम लोग भी नहीं बता रहे हो। चौवन बचेगा ना। चलो <clears throat> अब देखो यहाँ पे जिस समय आप n की वैल्यू यहाँ पे पाँच दोगे, ठीक है ना, जिस समय n की वैल्यू आप यहाँ पे पाँच दोगे तो नौ माइनस पाँच माइनस एक कितना हो गया चार, तो नौ चौके छत्तीस मिलेगा। जिस समय n की वैल्यू छः दोगे तो छः माइनस एक कितना हुआ पाँच, और पाँच आपको क्या मिलेगा, पैंतालीस मिलेगा। और जिस समय नौ की वैल्यू सात दोगे तो सात माइनस एक बराबर कितना मिलेगा, छः, और नौ छः के कितना हो जाएगा चौवन। तो ध्यान से देखो बी सेट बड़ा है और बी सेट के अंदर कौन भरा हुआ है, ए। तो क्या लिखोगे, A is the subset of B. तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, A is the subset of B, A option. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 के बाद क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 जो है अभी आप इसको छोड़ दीजिए। क्वेश्चन नंबर 46 ग्रुप थ्योरी का, इसको मैं बाद में कराऊंगा। ओके, ये भी ग्रुप का है, 47 इसको लीव करिए। Then question number 48 leave करिए। क्वेश्चन नंबर 49 ओके, ये भी हटाइए। अब देखिए आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 54। 54 में कहा जा रहा है कि द वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट, इसकी वैल्यू डिटर्मिनेंट की क्या होगी। आपके सामने एक बड़ा सा खतरनाक सा ये सारणिक ला दिया गया है और इस सारणिक का आपसे मान पूछा जा रहा है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कि सारणिक का मान बताइए क्या होगा। लो जी, तो अब देखिए कि यहाँ पर ये सारणिक के जितने भी मान हैं, उसमें एक ऑप्शन दिया गया है x माइनस वन, मतलब ये x पर निर्भर कर रहा है, ठीक है। तो मैं x की कोई वैल्यू डाल करके इसका आंसर निकालता हूँ, x की कोई वैल्यू डाल करके इसका आंसर निकालूंगा तो शायद मेरे को आंसर मिल जाए। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, x की वैल्यू जीरो डाल देता हूँ इसमें, और जैसे ही जीरो डालता हूँ तो इसका आंसर मेरे को कितना आता है, देखो टू थ्री फाइव, चार छः नौ और आठ ग्यारह पंद्रह। ये मेरे पास बन गया क्या, सारणिक बन गया। देखो कुछ कॉमन आएगा क्या, दो तीन पाँच, चार और छः दस, आठ और ग्यारह, चलो कटने के चांसेस पूरे ख़त्म हो गए। तो पूरा अपन को सॉल्व ही करना पड़ेगा और कोई तरीका नहीं है, छोटा से छोटा हो जाएगा मगर उतना कुछ लाभ नहीं मिलेगा। तो दो पंद्रह गुणे छः नब्बे और ग्यारह गुणे नौ कितना, निन्यानवे माइनस का, फिर माइनस का तीन, पंद्रह गुणे चार साठ और आठ गुणे नौ कितना, बहत्तर माइनस का, और प्लस का पाँच, चार गुणे ग्यारह चवालीस माइनस अड़तालीस। चलो हल कर दें तो दस में से नौ जाएगा माइनस अठारह हो जाएगा, दो नाम अठारह, और साठ माइनस बहत्तर कितना, माइनस का बारह, और ये हो जाएगा प्लस का छत्तीस, और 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 कितना यहाँ आएगा माइनस का चार, और माइनस का चार हो जाएगा तो पाँच चौके माइनस का बीस, ठीक है ना, चौवालीस चार अड़तालीस माइनस का बीस। तो अब देखो जी आंसर कितना आ रहा है, बीस और अठारह कितना होता है, माइनस का अड़तीस और प्लस का छत्तीस, तो आंसर कितना आया माइनस का दो। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा दोस्तों, बी ऑप्शन माइनस का दो। तो कोई भी सारणिक का क्वेश्चन जिंदगी में आए उसको पूरा खोल के कॉम्पिटेटिव एग्जाम में मत करना, x की वैल्यू पुट करना और जो आंसर आए x की वैल्यू ज़ीरो डाल देना। कोई ज़्यादा चीज़ें हो तो फिर उसके हिसाब से देखना, बट यहाँ पे इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलो बोलो समझ में आ गया सभी को, क्लियर है?
Yes sir.
ओके डन, ये हो गया जी फिफ्टी फोर्थ हो गया। अब इसके बाद फिफ्टी फाइव, क्लास ट्वेल्थ का कंसेप्ट यहाँ पे आ गया जी। फिफ्टी फाइव देखते हैं कैसे करना है। फिफ्टी फाइव क्वेश्चन में दो वेरिएबल आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, ओके, वन वन वन। अब या तो भाई दो जीरो बनाने का टाइम ले लो, नहीं तो मेरी मेथड लगाओ, x इक्वल टू टू ले लो और y इक्वल टू थ्री ले लो, बेस्ट। चलो भाई, तो x इक्वल टू टू और y इक्वल टू थ्री पटको, one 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 one, x equal to two पर दो और एक तीन, ये एक, और वन वन और तीन और एक कितना, चार। चलो खोल दूँ, वन पहला आएगा वन, तीन चौके बारह माइनस एक, फिर माइनस का वन, एक चौके चार और माइनस का एक, और प्लस का वन, एक एकम एक और माइनस का तीन। आंसर के लिए तैयार, ग्यारह, चार में से एक गए तीन, तो माइनस का तीन और ये कितना हो गया माइनस का दो।
तो ग्यारह माइनस पाँच, आंसर कितना आया? छः। अब देखो छः ऑप्शन कौन सा देगा, एक्स प्लस वाई। अगर एक्स प्लस वाई करोगे तो दो धन तीन पाँच आएगा, एक्स इंटू वाई तो दो गुणे तीन करोगे तो छः आएगा, मतलब करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? बी। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी। है ना गजब शॉर्ट ट्रिक बच्चों, डायरेक्टली आप एक्स और वाई का मान पुट करके आंसर निकाल सकते हैं।
डी भी तो सही होगा।
ऑप्शन नंबर डी भी मैच हो रहा है। ओए भाई ये तो नई बात कर दी तुमने, one plus x plus y, one plus x plus y, ये तो बहुत अच्छा ध्यान दिया तुमने के के। One plus two plus three match हो गया तो तीनों दो पाँच एक छः। ओके, मतलब मुकाबला ए और डी का है। अब हमको यहाँ पर जो है या तो इस कंडीशन में आंसर हो गया है तो या तो ऑप्शन बदल करके चेंज कर लो, दो और कुछ और रख लो तो शायद अगले बारे में आ जाए, नहीं तो अब तो तुम सॉल्व करवा लो भाई मुझसे, अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि अब तो मुकाबला टाई हो गया, ठीक है ना, क्योंकि आंसर अगर मैच हो जाता है तो फिर अपने पास चॉइस नहीं बचती, फिर अपन को या तो फिर ऑप्शन चेंज करो और ऑप्शन चेंज करने के बाद जो है आंसर हो जाएगा। तो देखो एक चीज़ और है, आप यहाँ पे x इक्वल टू ज़ीरो लेके देख सकते हो, क्योंकि x इक्वल टू ज़ीरो में ये आंसर अलग आ रहा है, ये अलग आएगा, ये अलग आएगा, ये अलग आएगा, तो बेटर हम x इक्वल टू ज़ीरो और y इक्वल टू टू ले लें। चलो तो देखते हैं x इक्वल टू ज़ीरो और y इक्वल टू टू में, तो one one one, one plus one, one plus zero हो गया वन, ये हो गया वन, और y इक्वल टू टू तो ले लिया है, one plus two three, zero plus two, ठीक है। देखो कब एक चीज़ मैं बताऊं कि जब भी आप ऑप्शन पुट करते हो तो ऑप्शन पुट करते समय पहले ये देखा करो कि कोई ऑप्शन मैच तो नहीं हो रहा है। जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में क्या किया, मैंने ऑप्शन तो पुट कर दिया कि x equal to one y equal to two, एक गलती यहाँ पर हुई है मुझसे कि x इक्वल टू वन और y इक्वल टू टू मैंने ऑप्शन तो पुट कर दिया, बट मैंने ये नहीं देखा कि कोई मैच कर रहा कि नहीं कर रहा है। तो पहले ऑप्शन पुट करके देखो कि कोई दो ऑप्शन मैच तो नहीं हो रहे हैं। अगर दो ऑप्शन मैच हो रहे हैं तो कभी उनको मत पुट करो, नहीं तो आपका समय खराब होगा। अब जैसे यहाँ पर ये समस्या आपके सामने नहीं आएगी, यहाँ पे जीरो पुट किया, इधर पे टू पुट किया, तो ये हो जाएगा वन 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 और ये हो जाएगा one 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 plus two कितना थ्री। लियो दो रो समान है तो आंसर कितना आ गया जीरो। अब देखो ऑप्शन में कौन आपको जीरो देगा, ये नहीं देगा क्योंकि जीरो प्लस टू टू दे देगा, ये नहीं देगा क्योंकि जीरो माइनस टू आपको माइनस टू दे देगा, ये आपको जीरो दे देगा बट ये जीरो नहीं देगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, बी इसका एक्स वाई। तो एक बहुत बड़ी सीख मिल रही है यहाँ पे कि जब भी आप ऑप्शन वाला क्वेश्चन कर रहे हो और कुछ पुट करके क्वेश्चन में कर रहे हो तो अपने ऑप्शन पहले आंसर से मैच कर लिया करो कि कहीं दो ऑप्शन तो नहीं दे रहा है। ठीक है बच्चों, के के समझ में आ गया भाई?
Yes sir.
ओके चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 56 क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई। 56 कह रहा है यदि ए का व्यू इस प्रकार है कि three A square plus two A square plus five A plus I equal to zero, तो ए इनवर्स का मान निकालना है। लियो भाई, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ए इनवर्स का मल्टीप्लाई कर दो इस तरफ से, तो ये हो जाएगा कितना, three A cube plus two A square plus five into A और प्लस का आई इक्वल टू कितना, ओ, ओ यानी नल मैट्रिक्स। तो ए इनवर्स से ए स्क्वायर का करोगे तो क्या हो, ए क्यूब का करोगे तो एक ए कट जाएगा, थ्री ए स्क्वायर प्लस कितना बचेगा ये टू ए, और ए इनवर्स से ए कट जाएगा तो कितना बचेगा भाई साहब फाइव आई, और प्लस कितना बचेगा ये ए इनवर्स इक्वल टू कितना जीरो। क्लियर है ना। तो यहाँ से ए इनवर्स जाएगा तो माइनस में हो जाएगा और ये हो जाएगा three A square plus two A plus five I. Okay, अब यहाँ से देखिए यदि मैं ए इनवर्स की वैल्यू निकालूं तो आंसर कितना आएगा, ये माइनस आ जाएगा, तो minus three A square plus two A और प्लस का फाइव आई। तो ऑप्शन में आई मिसप्रिंट हो गई है, आई होना था, तो करेक्ट ऑप्शन है इसका A, A is the correct option. ठीक है, तो ये क्लास ट्वेल्थ का लेवल का क्वेश्चन था, तो बहुत इजी बन गया होगा आप सभी लोगों से। 56 भी डन। लो भाई, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये, तो काफ़ी बार आपने किया भी होगा कि यदि वन ए जीरो वन है तो ए की पावर एन का मान बताइए। तो वन ए जीरो वन होता है तो यहाँ पर क्या आता जाता है, ए की पावर एन में एन ए हो जाता है। ओके, कितना हो जाता है यहाँ पे, एन ए हो जाता है। तो इसका डायरेक्टली शॉर्टकट आप बना लीजिए, ए की पावर एन इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन एन ए जीरो वन। यदि देखना चाहो तो ए स्क्वायर करके देख लो, तो A square equal to one A zero one into one A zero one. Okay, कितने सॉल्व होगा देखिए, first row first column one into one, okay, plus A into zero तो वन ही बचा। First row second column one into one into A plus A into one, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा टू ए। ओके, इस तरीके से इसका आंसर क्या होगा, एन ए। तो one N A zero and one, तो one N A zero and one, तो कौन सा आंसर होगा, सी। ओके, इसको बना लीजिए एज अ शॉर्टकट, इसको यूज़ करेंगे आप लोग, इसको लोड कर लीजिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की देखें क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला हो चुका है।
क्वेश्चन कह रहा है यदि ए थ्री क्रॉस थ्री का अवयव है जिसकी कोटि दो है और एक थ्री क्रॉस थ्री का, अच्छा और बी है यहाँ पे, ओके, जिसकी कोटि तीन है, ऑर्डर थ्री है, तो आपको बताना है कि ए बी की कोटि क्या होगी। चलिए ए का अवयव दिया गया है आपको, ए का अवयव आपको दिया गया है जिसकी कोटि, जिसका तीन क्रॉस तीन, जिसकी कोटि दो है, और एक तीन क्रॉस तीन का अवयव है जिसकी कोटि तीन है। तो ए बी की कोटि भाई ये कैसे मल्टीप्लाई हो जाएगा आपके पास में, ये देखिए इस क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट तो नहीं है। ए की value two three five minus two है तो नाइनटीन ए इनवर्स पूछा गया है। तो मैंने ट्रिक क्या बताई आपको, नाइनटीन ए इनवर्स को नाइनटीन को अलग कर लिया और ए इनवर्स क्या होता है, adjoint A upon determinant A. Adjoint A की ट्रिक होती है प्रिंसिपल को पलटो, सेकेंडरी का साइन चेंज, ओके। तो इसको पलट दिया आपने तो माइनस दो दो और माइनस पाँच माइनस तीन और अपॉन में माइनस नाइनटीन कैंसिल हो गया, माइनस वन, सॉल्व करके ए आ गया। सो सिंपल क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास में, यदि ओमेगा इकाई का घनमूल है तो सारणिक इतने का आपको मान बताना है कि इतने का मान क्या होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर सबसे प्रॉब्लम यह है कि आयोटा बैठा हुआ है थोड़ी सी, ओके। तो इसको हम कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, हम जानते हैं जो हमारे पास रूल होता है कि one plus omega plus omega square equal to कितना होता है, zero. One plus omega plus omega square equal to कितना हुआ करता है, जीरो। तो यदि मैं इसको सिंप्लीफाई कर दूं तो ये हो जाएगा वन और one plus omega square equal to कितना हो गया, माइनस ओमेगा। तो ये हो जाएगा आयोटा माइनस का ओमेगा और ये हो गया ओमेगा स्क्वायर और ये है वन माइनस आयोटा और यहाँ पे कितना है माइनस वन और ओमेगा स्क्वायर माइनस वन, तो इसको ओमेगा स्क्वायर माइनस वन ही रहने दीजिए और ये है माइनस आयोटा और ये iota minus omega minus one, तो थोड़ा सा इसको सही करूँ मैं, minus iota minus omega minus one, इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, minus iota minus omega minus one, इसको क्या लिखा जा सकता है, इसको कुछ नहीं लिखा जा सकता। तो ये है minus iota minus omega minus का वन और ये है माइनस का वन। अब आप इसको सिंप्लीफाई इस तरीके से कर सकते हैं, थोड़ा सा छोटा ये कर सकते हैं कि अगर आप are to में आर थ्री को ऐड कर दें तो ये थोड़ा सा छोटा हो जाएगा यदि ऐड कर देंगे तो। और तो कोई तरीका इधर पे दिख नहीं रहा है, इसको पूरे पूरे तरीके से हल करना पड़ेगा। तो चलो मैं इसको पूरा पूरा हल करता हूँ। तो वन और माइनस वन का माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा कितना, प्लस वन, ठीक, और माइनस ये हो जाएगा iota plus omega plus one, और ये कितना हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर माइनस वन। चलिए तो इसको सॉल्व कीजिए आप लोग, थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसको टाइम दे करके सॉल्व कीजिए, मैं वेट कर रहा हूँ। चलिए देखिए इसको हम थोड़ा सा अगर एप्लीकेशंस लगाएंगे तो ये ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो यदि हम एप्लीकेशन इसको लगाएं तो ये थोड़ा ईजिली सॉल्व हो जाएगा। कैसे सॉल्व हो जाएगा देखिए, ये मेरे को वन माइनस आयोटा चाहिए यहाँ पे, तो मैं क्या करता हूँ, R one tends to R one plus R three, R one tends to R one plus R three, ये कर देता हूँ मैं। तो ये वन माइनस आयोटा और one plus iota minus omega square में इसको जोड़ोगे तो आयोटा से आयोटा कैंसिल, माइनस वन से प्लस वन कैंसिल, तो कितना बच गया, omega square plus omega, omega square plus omega, ठीक है। और यहाँ पर देखो कितना बच गया, यहाँ पर इसमें ये जुड़ गया है तो ये हो गया ओमेगा स्क्वायर माइनस का वन। युवराज गेट बंद कर लो, ये हो गया ओमेगा स्क्वायर माइनस वन, और ये हो गया कितना भाई, ये हो गया वन माइनस आयोटा, और ये हो गया माइनस का वन, और ये हो गया ओमेगा स्क्वायर माइनस वन, और ये हो गया माइनस आयोटा, ये हो गया minus iota plus omega plus one, और ये हो गया माइनस वन। थोड़ा सा दिमाग चलाया अपन ने। अब देखिए ओमेगा स्क्वायर, जो ओमेगा स्क्वायर होता है और plus omega plus one equal to कितना होता है जीरो, तो ओमेगा स्क्वायर प्लस ओमेगा की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस वन। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, मैं इसको लिख सकता हूँ वन माइनस आयोटा, ये वैल्यू हो गई माइनस वन और ये वैल्यू हो गई omega square minus one. Okay ठीक। और ये वैल्यू देखिए अपने पास में, यहाँ पर पे ये वैल्यू जो है, यहाँ पे ये वैल्यू कितनी है वन माइनस आयोटा, और ये वैल्यू कितनी है माइनस वन, ये ऑलरेडी दी थी, और ये वैल्यू है ओमेगा स्क्वायर माइनस वन। लो भाई मज़े हो गए। देखो दोनों आपकी जो पंक्तियां हैं समान हो गई हैं, तो बिना कुछ करे आंसर कितना आएगा जीरो। तीसरी पंक्ति हमको देखना भी नहीं है, दोनों पंक्तियां थोड़े से मेहनत करके क्या हो गई, समान हो गई हैं, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक, क्वेश्चन लिख रहा हूँ यहाँ पर मैं आपके लिए। क्वेश्चन कह रहा है नौ सुस्पष्ट अवकलनों के समुच्चय, अवलोकनों, सॉरी अवकलन नहीं, नौ सुस्पष्ट अवलोकनों के समुच्चय की माध्यिका बीस दशमलव पाँच है। मतलब आपके पास कोई नौ, आपके पास x one, x two, x three लेके कोई नौ ऑब्जर्वेशन है, मतलब एक्स नाइन, और इसकी जो माध्यिका है, जो मीडियन है, वो कितनी है? इसकी मीडियन जो है बीस दशमलव पाँच है, ट्वेंटी पॉइंट फाइव। कह रहा है कि यदि मीडियन के चार जो बड़े अवलोकन हैं, मतलब इसके चार जो बड़े ऑब्जर्वेशन दिख रहे हैं, उनको सबको दो ऐड कर दिया जाए। मतलब मान लीजिए कोई भी चार ऑब्जर्वेशन, एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, और इनमें सब में हम दो ऐड कर देते हैं, ओके, इनमें सब में हम ऐड कर देते हैं, तो बताइए कि नया जो नंबर बना उसकी मीडियन में क्या चेंज होगा। उसकी जो न्यू मीडियन है, मतलब जो नई वाली माध्यिका है, उसमें क्या बदलाव होगा। ऑप्शन नंबर ए दो से बढ़ जाएगी, ऑप्शन नंबर बी दो से घट जाएगी, ऑप्शन नंबर सी नई माध्यिका की पुरानी माध्यमा माध्यिका की दो गुनी हो जाएगी, और ऑप्शन नंबर डी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वही रहेगी। चलिए, नॉलेज आपकी जैसी है होगी माध्यिका की वैसा आप जवाब दे पाएंगे। बताइए माध्यिका में क्या परिवर्तन आता है। तो चलिए आंसर इसका है वही रहेगी। माध्यिका जो होती है, अगर आप किसी नंबर, माध्यिका जो होती है वो ज्यामितीय रूप से परिभाषित होती है, ज्यामितीय मध्य बिंदु। तो अगर आप ऑब्जर्वेशंस के साथ कुछ भी जोड़ो घटाओ कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, औसत में फर्क पड़ेगा मगर माध्यिका में फर्क नहीं पड़ेगा, तो माध्यिका चेंज नहीं होती। इसका करेक्ट आंसर है नो चेंज, ठीक है ना, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौ विद्यार्थियों की एक कक्षा में सत्तर विद्यार्थियों के सत्तर लड़कों के औसत अंक एक विषय में पचहत्तर हैं, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं? सौ हैं। ओके, बॉयज़ कितने हैं? सत्तर हैं। ओके, बॉयज़ हैं अपने पास सत्तर, तो सीधी बात है भाई गर्ल्स कितनी होंगी? तीस होंगी। तो भाई लड़कों के पूरी कक्षा में सत्तर लड़कों के एक विषय में औसत अंक पचहत्तर है, मतलब जो बॉयज़ का एवरेज आ रहा है एक्स बार बॉयज़ का, वो कितना आ रहा है? पचहत्तर।
और पूरी कक्षा के विद्यार्थियों का औसत जो है वो बहत्तर है, मतलब एक्स बार टोटल वो कितना है, सेवेंटी टू है। तो आपको बताना है कि लड़कियाँ जो हैं, लड़कियों का औसत अंक कितना होगा, मतलब एक्स गर्ल्स आपको बताना है कि गर्ल्स के औसत अंक कितने होंगे। ठीक है, तो देखिए गर्ल्स के औसत अंक कितने होंगे भाई, गर्ल्स के औसत अंक मतलब पूरी गर्ल्स के टोटल मार्क्स, यहाँ पर कैसे आएगा, गर्ल्स के जो total marks upon number of girls कितनी है, तीस है, ये तो पता कर ही लिया अपन ने। अब आइए देखते हैं टोटल मार्क्स हमें कैसे पता चलेंगे। देखिए लड़के पचहत्तर हैं, सॉरी लड़कों के अंक कितने आए हैं पचहत्तर, तो sigma X I upon total number of बच कितने हैं सत्तर, बराबर आ रहा है कितना पचहत्तर। तो सिग्मा एक्स आई बॉयज के अंकों की संख्या कितनी हो जाएगी सत्तर गुणे पचहत्तर, तो सत्तर गुणे पचहत्तर कर दो भाई साहब, तो जीरो तो लगा दो, सात पने पैंतीस की पाँच हासिल तीन आ गई है, सात सात उनचास पचास इक्यावन बावन, बावन सौ पचास आ गए लड़कों के अंक। अब कुल अंक कितने हैं भाई साहब, देखो टोटल, तो टोटल में क्या हो जाएगा सिग्मा एक्स अपॉन सौ बराबर कितना हो गया बहत्तर, तो मतलब कुल अंक पूरी कक्षा के कितने हो गए भाई साहब बहत्तर सौ। तो लड़कियों के अंक कितने होंगे, पूरी कक्षा के अंक आए हैं बहत्तर सौ और लड़कों के आए हैं बावन सौ बीस, तो बहत्तर सौ में अगर आप बावन सौ पचास को सॉरी माइनस कर देंगे तो जीरो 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 दस में से पाँच गए पाँच, ये बन गया कितना भाई साहब <clears throat> बावन नीचे है, ठीक ना, बट ये बन जाएगा एक, तो ग्यारह में से दो गया कितना हो गया नौ, और ये छः, छः में से गया उन्नीस सौ पचास, तो लड़कियों के मार्क्स कितने आ गए उन्नीस सौ पचास अपॉन कितना तीस, जीरो से जीरो कैंसिल, तीस बटे एक सौ पंचानवे, नौ पाँच चौदह एक पंद्रह, आंसर कितना आएगा तीन छः अठारह, एक कट गया तीन पाँच पंद्रह, मतलब लड़कियों के औसत अंक कितने आए हैं पैंसठ। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है समांतर श्रेणी का। तीन समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल, आपके पास थ्री एपीज हैं, sum of the n terms of the three arithmetic progression are S one, S two and S three. तीन समांतर श्रेणी है जिनके n पदों का योगफल एस वन, एस टू और एस थ्री है। ठीक है, तो आपको बताया गया है, मतलब तीन समांतर श्रेणी है जिनके एन पदों का योगफल। तो पहली श्रेणी है मान लीजिए एपी फर्स्ट, दूसरी श्रेणी है एपी सेकंड और तीसरी श्रेणी है एपी थर्ड। ओके, तो इसके एन पदों का योगफल एस एन, फर्स्ट एपी के एन पदों का योगफल कितना है एस वन, सेकेंड एपी के एन पदों का योगफल कितना है एस टू और थर्ड एपी के एन पदों का योगफल कितना है एस थ्री। बहुत बढ़िया। अब क्या रहा है, the first term of each series is one. Okay, पहली सीरीज इसका पहला पद है वन, इसकी जो एपी है इसका भी पहला पद है वन और इसकी एपी जो है इसका पहला पद है one, and their common difference are two three one two three. इनके कॉमन डिफरेंस कितने हैं वन टू थ्री, मतलब इनका जो सर्वानुपात है वो है वन टू थ्री। प्रथम पद सबके एक हैं और इसका जो कॉमन डिफरेंस है इसका वन है, इसका टू है और इसका कितना है थ्री है। आइए तो कह रहा है बताइए कौन सा संबंध सत्य होगा। पहला ऑप्शन है S one plus S three बराबर टू एस टू, दूसरा संबंध है B S one plus S three बराबर एस टू, तीसरा संबंध है C S one plus S two बराबर टू एस थ्री और तीसरा चौथा संबंध है D S one S two plus S three, S two plus S three बराबर कितना एस वन। ये देखिए एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने में वैसे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। ओके, और जो अब इसको सॉल्व करता हूँ, आइए कैसे सॉल्व करते हैं शॉर्ट ट्रिक से। मान लेते हैं इसकी एपी का पहला टर्म एक है, तो ये वाली एपी ले लीजिए, कुछ कुछ ले लेते हैं इसको हम, है ना। एपी के एन पदों का योग जो है इसमें कह रहा है कि इस एपी के एन पदों का योग एस वन, एस टू और एस थ्री है, तो ये एपी क्या बनेगी, पहला टर्म है वन, तो ये बनेगी वन टू थ्री फोर। ये एपी क्या बनेगी one, one plus two three, three plus two five, five plus five plus two कितना सेवन। और ये एपी क्या बनेगी, ये बनेगी one, one plus three four, four plus three seven और सेवन प्लस थ्री टेन। अब हम एक काम करते हैं, हम दो पदों पर खेलते हैं। हम किस पर खेलते हैं, दो पदों का योग। तो चलिए इस एपी के दो पदों का योग, पहले दो पदों का योग कितना है तीन, इसका कितना है भाई साहब, इसका है योग चार और इसके दो पदों का योग कितना है पाँच। अब देखते हैं, मतलब एन पदों में हमने दो पद मान लिए, तो इसके दो पदों का योग तीन आ गया, ये आ गया चार और ये आ गया पाँच। मतलब ये है एस वन, ये है एस टू और ये है एस थ्री। तो ध्यान से देखिए, तीन प्लस पाँच बराबर होता है चार का दो गुना, दो गुणे चार। तो तीन क्या है भाई साहब, यहाँ पे एस वन है, चार पाँच क्या है यहाँ पे एस थ्री है, और ये क्या हो जाएगा दो गुना ऑफ एस टू। तो क्या कंडीशन सही आ रही है, S one plus S three equal to two times of S two, two times of S two. तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा ए। तो इस तरीके से शॉर्ट ट्रिक आप बहुत बढ़िया बढ़िया यूज़ कर सकते हैं।
चलिए ठीक है बच्चों, आई थिंक आप लोग थक गए कि नहीं थके अभी? क्यों भाई
No sir.
नहीं थके हो?
नहीं।
चलो तुम लेट जुड़ी हो, जुड़ी हो गीतांजलि, इसलिए तुम नहीं थकी होगी। बाकी बच्चे आई थिंक थक गए होंगे। और मैंने बीच में यहाँ पे एलेवेंथ के साथ साथ ट्वेल्थ का कंसेप्ट यहाँ पे इंक्लूड कर दिया, तो कुछ बच्चे बोर हो गए। अगली क्लास में हम ध्यान रखेंगे कि एलेवेंथ का यदि हम सेगमेंट उठा के चलेंगे तो एलेवेंथ का ही लेके चलेंगे, और अगर ट्वेल्थ का लेके चलेंगे तो ट्वेल्थ का ही लेके चलेंगे। इस तरीके से फिर हम काम को आगे बढ़ाएंगे। चलिए तो ठीक है, आज की क्लास को यहीं पर फिनिश करते हैं। Thank you so much, bye bye.